अभी तक हमने चर्चा की है विश्व में परिवहन के विषय में और परिवहन में भी देखें हमने कि परिवहन के अलग अलग साधन हैं। जैसे स्थल मार्ग के में अलग परिवहन का साधन है, वायु मार्ग भी है हमारे लिए और जल मार्ग भी है। इन सभी विषयों पर हमने बात की। परिवहन के माध्यम से हमने देखा कि हम परिवहन जो है वो एक व्यक्ति या किसी वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने और ले जाने का कार्य करता है। आज हमें पढ़ना है संचार के विषय में। जिस प्रकार परिवहन व्यक्तियों और वस्तुओं या पदार्थों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक उसे लाता या ले जाता है या उसके माध्यम से, परिवहन के माध्यम से आवागमन किया जाता है, उसी प्रकार संचार जो है वो हमारे जो संदेश हैं, मैसेजेस हैं, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान या मैं कहूँ कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक संचार के माध्यम से हम संपर्क स्थापित कर सकते हैं या करते हैं। तो आज हम इसी संचार के विषय में बात करते हैं और ये बात भी हमें पता है कि जब से जो हम आदिम युग की बात करें, यदि जब से मनुष्य जो है इस पृथ्वी पर आया है तब से लेकर आज तक हम देखें तो जितनी भी औद्योगिक या नगरीकरण का जो विकास हुआ है उन सभी में परिवहन और संचार जो है उसने अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। या मैं ये कहूँ कि उसका जो आधुनिक युग में जो हम उसका विकसित स्वरूप देखते हैं वो संभव हो पाया है केवल और केवल परिवहन एवं संचार के माध्यमों या साधनों के कारण। तो आज हम बात करते हैं संचार के विषय में और इसे हम थोड़ा अभी वर्तमान समय से बहुत पीछे जाकर देखते हैं कि कब से संचार के साधनों का विकास हुआ है और किस प्रकार विकास हुआ और आज हम आधुनिक युग में जिसे हम कंप्यूटर युग के नाम से भी जानते हैं, यहाँ तक हम कैसे पहुँचे। तो सबसे पहले यदि हम बात करें तो आपको ध्यान में होगा, आप पुराने पिक्चर्स देखते हैं और उस समय पे कुछ कहानियाँ यदि आप सुनते होंगे पुराने ज़माने की, तो उसमें हम देखते हैं कि जो कबूतरों के माध्यम से संदेश जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता था। ये बहुत प्राचीन समय की बात हो गई।
उसके बाद फिर इस संचार साधनों में का थोड़ा जैसे ही विकास हुआ तो उसके बाद हम देखेंगे कि लगभग सोलहवीं सदी में या सोलहवीं शताब्दी में जो है वो डाक व्यवस्था जो है विकसित हो गई। या डाक के माध्यम से संदेश का या जो भी मैसेज भेजने हैं, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाया जाने लगा। ये हो गई सोलहवीं सदी में डाक व्यवस्था की बात। उसके बाद यदि हम बात करें 1844 में तो 1844 में सैमुअल मोरिस जो है, उन्होंने टेलीग्राफ का आविष्कार किया और टेलीग्राफ के आविष्कार से पूरे विश्व में एक क्या बोले हम, क्रांति सी ला दी उन्होंने। फिर उसके बाद संचार के साधनों का थोड़ा और विकास हुआ और हम बात करेंगे, आप देख पा रहे होंगे, टेलीफोन का आविष्कार हुआ और टेलीफोन का जो आविष्कार है वो ग्राहम बेल ने किया। उन्होंने जब टेलीफोन का आविष्कार किया तो हम ये कह सकते हैं कि फिर से एक और नए क्रांतिकारी युग की शुरुआत हो गई टेलीफोन के आविष्कार के बाद। फिर आप देख पा रहे होंगे ग्राहम बेल ने जैसे ही टेलीफोन का आविष्कार किया और मार्कोनी महोदय जो थे, उन्होंने संचार प्रक्रिया में क्रमशः और सुधार कार्य किया, है ना? तो इन दोनों के बाद जो है वो एक नई क्रांति आई संचार के साधनों में या उस समय जो संचार के साधन विकसित थे उनमें। और अब हम अगर वर्तमान समय की बात करें तो हम उसको देखते हैं कि हमारा जो वर्तमान समय है वो उपग्रह या कंप्यूटर और इंटरनेट इन सभी का युग जो है वो हम मान सकते हैं। आप देख रहे होंगे, आप अपने टीवी पर जो भी टेलीविज़न चैनल्स देखते हैं या आप मोबाइल फ़ोन पे बात करते हैं, ये सब कुछ संभव हो पाया है आपके अलग अलग टाइप के जो सैटेलाइट्स हैं, है ना, और इंटरनेट, इन दोनों मतलब कंप्यूटर के माध्यम से ही ये सब कुछ जो है वो संभव हो पाया है। अब हम इसमें देखेंगे कि ये जितने भी विकास हुए उन्होंने जो स्थान की बाधाएँ थी, है ना, मतलब कोई अमेरिका में रह रहा है और आप भारत देश में हैं, तो जो जगह की बाधा थी, मतलब कि हम इतने डिस्टेंस में इतने दूर एक जगह से आ, कोई व्यक्ति जो है वो दूसरी जगह पर है और जो दूरी थी वो दूरी को, या हम ये कहें ये दूरी वाली बाधा या स्थान वाली बाधा को संचार के इतने जो विकसित साधन थे उन्होंने ये दूरियाँ मिटा दी। और अब तो बिल्कुल ये संभव है कि आज यदि हम बैठे हैं और हम अमेरिका में या ब्रिटेन में बैठे अपने किसी भी फ्रेंड या रिलेटिव से बिल्कुल उसी तरह बात कर सकते हैं, मानो कि आप एक घर में आमने सामने बैठे हुए हों और आपको उस कमी का एहसास ही नहीं होगा कि वो व्यक्ति जो है वो आपसे इतनी दूर दूर में रहता है या उससे आपका संबंध जो है वो स्थापित नहीं हो सकता, आप उनसे बात नहीं कर सकते। ये वाली दूरियाँ या ये बात जो है वो अब नहीं रही। हम बात करें इंटरनेट और ये मोबाइल वीडियो फ़ोन जो है जिनका विकास हुआ उसके बाद से। अब हम और जो विकास हुआ उसकी, वो विकास की अद्भुत गति जो है वो और तब आई जब ऑप्टिकल फाइबर का विकास हुआ। और ये ऑप्टिकल फाइबर के विकास के बाद जो तांबे के तार का उपयोग होता था वो उपयोग जो है वो कम होने लगा। और ऑप्टिक फाइबर के विकास के बाद जो डेटा थे, आंकड़े थे, उनका तेज़ी से संचालन हो पाया और सुरक्षित संचालन जो है शीघ्रता के साथ साथ मतलब बहुत जल्दी संचालन होने के साथ ही साथ सुरक्षित तरीके से भी संचालन संभव हो पाया। अब आ, हम ये बोले कि आ, इन सब विकासों के बाद यदि हम वर्तमान समय में देखें तो हमारे पास कौन-कौन से आ, संचार के जो साधन हैं वो उपलब्ध हैं जिनके माध्यम से हम एक दूसरे से संपर्क स्थापित कर पाते हैं। तो नंबर वन आप देख पा रहे होंगे डाक एवं तार है, है ना। डाक एवं तार जो है वो तो बहुत पुरानी व्यवस्था है, जैसे हमने पहले ही थोड़ी देर पहले ही बात की कि डाक व्यवस्था का जो आरंभ है वो लगभग सोलहवीं सदी के आसपास हो गया था। और ये किसी भी राजकीय या प्रशासकीय इसके माध्यम से किसी भी प्रकार के जो पत्र पत्रिकाएँ हैं उनको भेजा जाता है। और अब इसमें एक और नई तकनीक ने इसकी जगह ले ली है और जब से कंप्यूटर का विकास हुआ है उसके बाद से हम देखते हैं जो डाक का कार्य है वो आपके इलेक्ट्रॉनिक मेल के माध्यम से हम करते हैं और इसके अलावा ये टेलेक्स और फैक्स से भी संभव हो पाया है, जिससे मतलब यदि हम अभी किसी को कोई पत्र भेजना चाह रहे हैं या कोई मैसेज देना चाह रहे हैं, वो आपसे कितने ही हज़ारों किलोमीटर दूर रह रहा हो, विद इन अ सेकेंड वो मैसेज जो है वो उसके पास पहुँच जाएगा। पहले जो डाक व्यवस्था थी वो थी कि हम आज यहाँ पर से डाक पोस्ट ऑफिस के माध्यम से या डाक व्यवस्था के माध्यम से कोई लेटर भेज रहे हैं और महीनों जो हैं, महीनों और सालों लग जाते थे उस लेटर को या उस संदेश को उस व्यक्ति तक पहुँचने में। अब तार जो है वो इसी की और हम बोले कि तीव्रगामी प्रक्रिया हो गई। तार के माध्यम से जो मैसेज या जो आ, क्या बोले लेटर जो है वो भेजे जाते हैं। उसके बाद फिर आविष्कार हुआ और हम या हम ये बोले कि हमारे पास उसके अलावा भी है समाचार पत्र। समाचार पत्र जो है या हम जिन्हें न्यूज़पेपर कहते हैं, हम ये कह सकते हैं कि जो समाचार पत्र है वो आधुनिक समाज का आईना होता है या हम प्रतिबिंब के रूप में हम कह सकते हैं या हम उन्हें प्रकाश स्तंभ की भी संज्ञा दे सकते हैं, क्योंकि आज वर्तमान में सभी घरों में या सभी लोगों के दिन की जो शुरुआत है या दिनचर्या की जो शुरुआत है, वो न्यूज़पेपर को पढ़ने से होती है है ना? जब तक हम दिन में न्यूज़पेपर सुबह नहीं पढ़ लेते तो हमको ऐसा लगता है कि हमारी अच्छी दिनचर्या की शुरुआत नहीं हो पाई। और उस समाचार पत्र के माध्यम से हम पूरे विश्व की जितनी भी होने वाली घटनाएँ हैं उनके बारे में विस्तृत जानकारी जो है वो समाचार पत्र के माध्यम से हम प्राप्त करते हैं। चाहे आज जितना भी विकास हो गया हो कंप्यूटर का, इंटरनेट का, लेकिन समाचार पत्र का महत्व जो है वो आज भी उतना ही है। अभी हम भारत की यदि बात करें कि भारत की प्रमुख समाचार एजेंसी कौन सी है तो ये शायद इससे आप सभी परिचित होंगे, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, या हम इसे पी टी ओ आई के नाम से भी जानते हैं। और यदि हम भारत में के जो प्रमुख समाचार पत्र हैं उनकी बात करेंगे तो हम देख पा रहे हैं कि जो प्रमुख समाचार पत्र हैं, हिंदुस हिंदुस्तान टाइम्स हो गया, द हिंदू हो गया, उसके बाद जनसत्ता हो गया, ये जो है वो आपके प्रमुख भारत के समाचार पत्र हैं। और यदि हम विश्व स्तर पर बात करें तो विश्व के प्रमुख जो समाचार पत्र हैं वो न्यूयॉर्क टाइम्स हो गया, डेली न्यूज़ हो गया, पीपुल्स डेली है ना, या फिर जो डेली मिरर ये हम देख रहे हैं, ये प्रमुख जो है विश्व स्तर पर अलग-अलग देशों के प्रमुख समाचार पत्र हैं। अब हम बात करेंगे समाचार पत्र के बाद फिर विकास हुआ आपके दूरभाष फ़ोन या हम सेलुलर मोबाइल जिसे कहते हैं। तो इसके माध्यम से ये हो गया कि हम कहीं भी दूर बैठे जो हैं व्यक्ति से, किसी भी रिश्तेदार से, अपने किसी फ्रेंड से तुरंत कुछ ही सेकंड में कॉल कनेक्ट हो जाता है और हम उनसे बात कर पाते हैं। इस दूरभाष फ़ोन या सेलुलर मोबाइल के बाद फिर जो आविष्कार हुआ आपके वीडियो फ़ोन का, तो वीडियो फ़ोन के आविष्कार के बाद तो ऐसा लगता है जैसे हम घर में बैठे, जैसे चार लोग घर में बैठे हैं, ठीक उसी प्रकार हम कई सौ या कई हज़ार किलोमीटर दूर बैठे अपने किसी भी संबंधी से हम उसी प्रकार बात कर से बात कर सकते हैं और साथ ही साथ उन्हें प्रत्यक्ष रूप से देख भी सकते हैं। तो ये संभव हो पाया आपके वीडियो फ़ोन के कारण। अब इसके बाद यदि हम बात करेंगे टेलेक्स आया, टेलेक्स भी जो है वो एक तार प्रणाली जैसी है और उससे जो है बहुत तीव्रता से किसी भी लेटर या मैसेज का ट्रांसफ़र जो है वो संभव हो पाता है। और उसके बाद फिर फैक्स आया। फैक्स भी आपके संचार का एक महत्वपूर्ण साधन है, जहाँ से इसमें ये फ़ोन से लगा हुआ एक संयंत्र होता है, जिसमें कोई भी लेटर यदि भेजा जा रहा है तो आप उसे उसका एक प्रिंट या हार्ड कॉपी जो है उसमें प्राप्त कर सकते हैं। टेलेक्स हो गया, फैक्स हो गया, उसके बाद फिर आया रेडियो। रेडियो भी हमारे संचार का एक महत्वपूर्ण साधन है और इसमें अलग अलग टाइप के कार्यक्रम जो है वो प्रसारित किए जाते हैं, मैसेज दिए जाते हैं। ये जो है वो एक बेतार की तार प्रणाली है। मतलब इसमें कोई तार नहीं होता, एक रेडियो केंद्र या रेडियो जो सेंटर होते हैं वहाँ पर transmission सेंटर होता है और वहाँ से नीचे जो तरंगे भेजी जाती हैं वो आप तक जो रेडियो के माध्यम से सुनाई देता है वो ध्वनि तरंगों के माध्यम से सुनाई देता है। तो ये हो गया रेडियो। उसके बाद फिर आविष्कार हुआ, या हम ये कहें कि हमारे और संचार का एक जो महत्वपूर्ण साधन हो गया वो टेलीविज़न हो गया। टेलीविज़न में तो हम कोई भी कार्यक्रम या किसी भी प्रकार का जो मैसेज है उसको देखते भी हैं और सुनते भी हैं। विश्व भर की घटनाओं के विषय में आ, किसी भी टाइप की जो घटनाएँ या जो समाचार है उसे हम अपने दूरदर्शन से प्राप्त कर सकते हैं और अलग-अलग प्रकार के कार्यक्रम के माध्यम से भी उसमें जो संदेश या मैसेज जो है प्रेषित कर सकते हैं। अब उसके बाद फिर आधुनिक युग को हमने जैसा कहा कि ये कंप्यूटर का युग है या इंटरनेट का युग है, तो इसमें जो इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है जो हॉटलाइन होता है वो आपके कोई अलग-अलग जो देश हैं वहाँ पर बैठे हुए वहाँ के प्रधानमंत्री या कोई भी राष्ट्र अध्यक्ष की जो है आपस में विद इन अ सेकंड के अंदर जो है बातचीत संभव हो पाती है और वो भी बहुत गोपनीय और सुरक्षित तरीके से। तो ये संभव हो पाया है आपके सिर्फ इंटरनेट और कंप्यूटर के आविष्कार के बाद। तो हमने देखे कि ये आपके अलग-अलग टाइप के हमारे पास अभी वर्तमान समय में संचार के साधन हैं जिन जिनके माध्यम से हम अपना किसी भी प्रकार का कोई मैसेज जो है वो दूसरे को या पूरे विश्व भर में प्रेषित कर सकते हैं या भेज सकते हैं। अब इसके बाद हम जो अभी हमने बात की थी कि उपग्रह संचार, उपग्रह को हम कह रहे हैं कि वर्तमान युग जो है वो सैटेलाइट्स का युग हम कह सकते हैं, उपग्रह का युग है, है ना। तो उपग्रह के माध्यम से संचार कैसे होता है?
ये हम देखते हैं उपग्रह जो है वो किसी भी ग्रह की परिक्रमा करता है, है ना। यदि हम ज्योग्राफिकल इसमें देखें तो उपग्रह वो है जो किसी ग्रह की परिक्रमा कर रहा है, वो एक नेचुरल होता है। लेकिन अभी वर्तमान में मनुष्य ने इतना अधिक विकास कर लिया है अपने टेक्नोलॉजी का, अपने विवेक के माध्यम से, और उसके इस विकास के बाद हम ये देखते हैं कि मनुष्य ने खुद अपने जो कृत्रिम उपग्रह हैं वो स्थापित कर दिए हैं पृथ्वी पर, है ना। वो कृत्रिम उपग्रह जो हैं वो मानव निर्मित, ये मानव निर्मित होते हैं और बहुत जो अधिक शक्तिशाली रॉकेट होते हैं उनके माध्यम से अंतरिक्ष में छोड़े जाते हैं और इनकी जो गति होती है वो लगभग अट्ठाईस हज़ार किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। और जब ये अंतरिक्ष में जाते हैं तो आ, हम ये कह सकते हैं कि ये पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति से परे हो जाते हैं, बहुत दूर निकल जाते हैं। और चूँकि इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है तो ये आ, उस ग्रह जहाँ पर जिसकी भी जानकारी इकट्ठी करने के लिए इन्हें छोड़ा गया है अंतरिक्ष में, आ, उसके सराउंडिंग ये घूमते रहते हैं। और मैंने अभी जैसे बताया कि इनकी गति लगभग अट्ठाईस हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे होती है और इसमें बहुत जो शक्तिशाली सौर बैटरियाँ लगी होती हैं जो इन्हें ऊर्जा देती हैं। अब आधुनिक समय में देखें तो अभी जैसा हमने कहा कि आप जो टेलीविज़न में अलग-अलग टाइप के चैनल्स देखते हैं, हाँ, मोबाइल फ़ोन का उपयोग करते हैं, ये सब कुछ जो है वो संभव हो पाया है आपके सैटेलाइट के माध्यम से या कृत्रिम उपग्रह जो होते हैं। अभी हमने जैसे बात की थी कि अब जो नेचुरल प्राकृतिक उपग्रह हैं उनके अलावा मनुष्य ने अपने विवेक के द्वारा बहुत सारे कृत्रिम उपग्रह जो हैं वो अंतरिक्ष में भेजे हैं। तो यदि हम बात करें कि सबसे पहला उपग्रह कब भेजा गया और किसने भेजा, तो सोवियत संघ के द्वारा भेजा गया है उन्नीस सौ सत्तावन में। सोवियत संघ ने उन्नीस सौ सत्तावन में सबसे पहला कृत्रिम उपग्रह जो है वो अंतरिक्ष में भेजा था। और अब तक यदि हम बात करें तो लगभग पाँच हज़ार जो कृत्रिम उपग्रह हैं वो अंतरिक्ष में भेजे जा चुके हैं। अब हमारा भारत भी इसमें क्यों पीछे रहे, जब विकास की हर दौड़ में वो शामिल हो रहा है तो भारत भी इसमें पीछे नहीं है। और भारत ने अपना सबसे पहला जो है, हम, हम बात करें यदि कृत्रिम उपग्रह की, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पहला अपना कृत्रिम उपग्रह जिसका नाम था आर्यभट्ट, वो भारत ने अंतरिक्ष में छोड़ा था। अब हम बात करते हैं कि जो इनसेट श्रृंखला होती है तो इस INSAT I N S A T INSAT श्रृंखला के अंतर्गत भी भारत ने वन ए, वन बी और वन सी जो है उपग्रह आपके अंतरिक्ष में भेजे हैं, जिसमें आपका यदि हम बात करें तो वन बी और वन सी जो है वो ये जो दो उपग्रह हैं या इस श्रृंखला के जो दो ये उपग्रह हैं, वो संचार उपग्रह के रूप में अभी वर्तमान में कार्य कर रहे हैं। अब हम बात करें कि जितने भी ये संचार के जो अलग-अलग साधनों की हमने अभी बात की, जिसके माध्यम से हम संदेशों का जो है संप्रेषण एक स्थान से दूसरे स्थान तक करते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि ये पूरी संचार व्यवस्था ने, आधुनिक संचार व्यवस्था ने पूरे विश्व को एक वैश्विक ग्राम के रूप में बदल दिया है। तो अगर हम देखें कि इसके उद्देश्य कौन-कौन से हैं, किसके? आपके जो कृत्रिम उपग्रह ये जो भेजे जाते हैं अंतरिक्ष में अलग-अलग उद्देश्यों की पूर्ति के लिए, तो किन कौन-कौन से उद्देश्य हैं जिसके लिए मनुष्य जो है वो कृत्रिम उपग्रहों का निर्माण करता है और उसे अंतरिक्ष में भेजता है। तो सबसे पहला इसका उद्देश्य होता है कि वो प्राकृतिक संसाधनों का पता लगाता है इसके माध्यम से। हम अभी देखेंगे अभी वर्तमान में टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा डेवलप हो गई, इतनी अधिक विकसित हो गई है कि हम कहीं भी खनन कार्य जो है वो नहीं शुरू कर देते हैं ना। हम इन सैटेलाइट इमेजरीज के माध्यम से जो वैज्ञानिक हैं वो ये पता लगाते हैं कि किस स्थान पर जो संसाधन है पृथ्वी के तल पर मौजूद हैं और उसके बाद ये जो डेटा उन्हें प्राप्त होता है, ये आंकड़े जो उन्हें मिलते हैं, मैसेज जो उन्हें प्राप्त होता है सैटेलाइट के माध्यम से, उसके बाद ही वो वहाँ पर उन स्थानों पर खनन कार्य या किसी भी टाइप के जो प्राकृतिक संसाधन हैं उनसे संबंधित जो कार्य हैं वो उनके द्वारा किए जाते हैं। अब नंबर टू है इसका जो उद्देश्य है वो है मौसम संबंधी जानकारी। तो वर्तमान में इन उपग्रहों के माध्यम से हम जो मैंने भी बताया, ये अंतरिक्ष में स्थापित किए जाते हैं और इनके द्वारा जो डेटा कैप्चर किया जाता है, जो पिक्चर कैप्चर किया जाता है, वो यहाँ पर चूँकि इनका जो पूरा रिमोट कंट्रोल है वो मनुष्य के हाथ में होता है और वो मैसेज या वो जो पिक्चर है वो यहाँ पर कंप्यूटर के माध्यम से मनुष्य जो है वो प्राप्त कर लेता है। और उनसे चूँकि ये जो सैटेलाइट्स हैं वो मौसम संबंधी जो दशाएँ होती हैं, वेदर कंडीशन की रिपोर्ट भी कैप्चर करती है अंतरिक्ष में, तो उसके माध्यम से अलग अलग टाइप की जो मौसम संबंधी दशाएँ हैं उनका पता लगाना भी एक उद्देश्य है महत्वपूर्ण, जिसके कारण जो कृत्रिम उपग्रह है उनका निर्माण करता है मनुष्य और उन्हें अंतरिक्ष में भेज रहा है। और नेक्स्ट हम देखते हैं, इन सैटेलाइट के माध्यम से ही पूरी जो विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संचार व्यवस्था है उसे सुचारू रूप से चलाया जा सकता है या चलाया जा रहा है, है ना। नेक्स्ट हम देखेंगे, चूँकि बाह्य अंतरिक्ष तो हमारी पहुँच के बाहर है, तो ये सैटेलाइट इमेजरीज जो हैं ये ही जो है बाह्य अंतरिक्ष का अलग-अलग जो तारामंडल हैं और उपग्रह हैं, उल्का है, उन सभी की जो जानकारी है वो हम तक उपलब्ध करा पाती है। फिर हम देखेंगे कि अलग-अलग टाइप के जो मैप्स हैं या मानचित्रों का निर्माण भी आ, इन सैटेलाइट के माध्यम से किया जाता है। एक अन्य उपयोग और महत्वपूर्ण उपयोग है इसका सैनिक कार्यों के लिए। चूँकि सैटेलाइट हमने बताया कि हर टाइप की जो इमेजेस है या जो डेटा है वो इनके द्वारा कैप्चर किए जाते हैं, तो जो बॉर्डर में हमारे सैनिक तैनात हैं उनके लिए भी महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो इन सैटेलाइट इमेजरीज के माध्यम से या उसके द्वारा जो डेटा कैप्चर किए जा रहे हैं उनसे प्राप्त हो जाते हैं। तो ये कुछ उद्देश्य हैं जिनके लिए मनुष्य ने कृत्रिम उपग्रहों का निर्माण किया है और उसे अंतरिक्ष में छोड़ा है या भेजा है। अब हम देखते हैं कि इनके अलावा जो कृत्रिम उपग्रह के क्या-क्या उपयोग हैं। तो यदि हम उनकी बात करें तो पहला जो है, अभी जैसे हमने बात की कि मौसम संबंधी दशाएँ या जलीय या सागरीय जो दशाएँ हैं, उनकी जानकारी या उनसे संबंधित, उनके उपयोग से संबंधित जो आंकड़े हैं वो इन इमेजरीज या उपग्रहों के माध्यम से कलेक्ट किए जाते हैं जो हमारे लिए उपयोगी हैं। दूसरा इसका उपयोग होता है जो जितने भी सी कोस्टल एरियाज़ हैं या समुद्र तट पे जो तूफ़ान आ रहे हैं तो ये तूफ़ान संबंधी दशाएँ भी उपग्रहों के माध्यम से प्राप्त कर लिए जाते हैं, जिससे उन समुद्र तटों पर जो मछुआरे होते हैं, उन्हें अलर्ट कर दिया जाता है और उनके जीवन की रक्षा की जा सकती है इसके द्वारा। ये जो पूर्व सूचना है उसके कारण। फिर हम देखिए और उसका उपयोग है जो हम वर्तमान में जो रेडियो का संचालन देखते हैं तो रेडियो का संचालन भी इन उपग्रहों के माध्यम से पूरे विश्व स्तर पर अलग अलग स्थानों पे और दूर दूर तक इसका संचालन जो है वो संभव हो पाया है। अब हम इसके और अन्य उपयोग की बात करें तो ये जो है वो टेलीविज़न का जो नेटवर्क होता है उसका भी विस्तार करता है है ना? टेलीविज़न नेटवर्क का विस्तार भी उपग्रहों के ही माध्यम से होता है। फिर हम देखें कि जो समुद्र तल के तापमान संबंधी जो आंकड़े हैं वो इसके द्वारा एकत्र किए जाते हैं, इकट्ठे किए जाते हैं। और ये जो कार्य है वो आपका meteorological data centre, meteorological data centre के द्वारा किया जाता है। वर्षा संबंधी जो आंकड़े हैं वो भी प्राप्त किए जाते हैं। अब हम देखेंगे कि जो हाँ इंडस्ट्रियलाइज जो नगर होते हैं, औद्योगिक नगर होते हैं, वहाँ के जो बड़े-बड़े उद्योगपति होते हैं वो अपने कारपोरेट ऑफिस में भी इसका उपयोग करते हैं अलग-अलग डेटा के लिए। इसके बाद हम बात करेंगे ये टेलीफोन सर्किट की सहायता करता है, जिसके कारण जो टेलीफोन है वो बिना तार के, है ना, बेतार की तरह कार्य करता है और उसका जो कंट्रोल है वो रिमोट कंट्रोल की भांति हम उसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये जो है वो कुछ आपके कृत्रिम उपग्रह जो बनाए गए हैं या अंतरिक्ष में जो भेजे गए हैं वो किन, हमने देखा कि किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाए गए हैं और इसके साथ-साथ वर्तमान समय में इनका क्या उपयोग है हमारे जीवन में। अब ये उपग्रह संचार के बाद एक और महत्वपूर्ण है आपका जीआईएस, है ना, जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम।
अब संचार में ही हम हमने देखा उपग्रह संचार, इसके बाद हम देख लेते हैं जीआईएस। ये भी संचार का एक महत्वपूर्ण साधन है जिसे हम जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम या भौगोलिक सूचना तंत्र कहते हैं। भौगोलिक सूचना तंत्र या ये जो प्रणाली है ये आपके कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों की जो आ, एक साथ एकीकृत करके जो भौगोलिक आंकड़े हैं या जो सूचनाएँ हैं उन्हें एकत्र करता है और उन्हें एनालिसिस भी करता है, मतलब डिस्क्राइब करेगा और उसके बाद फिर उसे डिस्प्ले भी करता है। इसके बाद हम ये देख लेते हैं।
जीआईएस जो है, इसके प्रयोग से हम जो मौसम विज्ञान है, जल की गुणवत्ता है, किसी भी स्थान की जो स्थिति है चाहे वो नदी हो गया या किसी भी प्रकार के जो प्रशासनिक आंकड़े हैं, है ना, या जल ग्रहण क्षमता और जल स्तर की जो स्थिति है, कोई जल मार्ग से संबंधित जो जानकारी है, ये हम बहुत ही सरलता से जो उपयोग करता है उनको उपलब्ध करा सकते हैं। तो ये हो गए आपके जीआईएस के लाभ। ये किस स्तर पर, लेकिन ये जो जानकारी है वो हमें आ, किस लेवल पे उपलब्ध कराता है जीआईएस? तो ये पहले आंकड़े कलेक्ट करता है, डेटा कलेक्ट करता है जीआईएस जो है, उसके बाद फिर उन्हें व्यवस्थित भी करता है, उन आंकड़ों को व्यवस्थित करेगा। आंकड़ों को व्यवस्थित करने के बाद उनका विश्लेषण करता है और इन आंकड़ों का विश्लेषण करने के बाद ये हमारे सामने एक मानचित्र के रूप में इसे प्रदर्शित करता है। फिर हम देखें कि अभी वर्तमान समय में जो जीआईएस है वो किसी भी प्रकार की समस्या के निवारण के लिए हम कहें या निर्णय लेने के साथ-साथ जो हमारा वातावरण है, एटमॉस्फेयर है, स्थानिक वातावरण है, उनमें आंकड़ों के प्रदर्शन में उपकरण के रूप में प्रयोग किया जा रहा है हर फील्ड में। और ये हम इसके द्वारा क्या-क्या कार्य कर सकते हैं, तो आप देख पा रहे हैं हम किसी भी चीज़ों का, आ, किसी भी वस्तुओं का या हम किसी भी आ, हम बोलें कि प्रोजेक्ट, हमारा जो भी प्रोजेक्ट होगा हम उसका मानचित्रण कर सकते हैं, है ना। उसकी मात्राओं, कितनी मात्रा में वो है उसकी मात्राओं का भी मानचित्रण कर सकते हैं। आ, कितनी डेंसिटी में वो, कितने घनत्व में है, कितनी अधिकता है उसकी, तो घनत्व का भी हम मानचित्रण कर सकते हैं। क्षेत्र विशेष का मानचित्रण कर सकते हैं, मतलब पर्टिकुलर उस क्षेत्र की क्या विशेषता है उस क्षेत्र विशेषता का मानचित्रण कर सकते हैं। वहाँ पर उस क्षेत्र में होने वाली घटनाओं का मानचित्रण कर सकते हैं और उस मानचित्र में हम परिवर्तन भी कर सकते हैं।
इसके अलावा जीपीएस जिसके माध्यम से हम अलग अलग टाइप के संचार या उससे संबंधित जो डेटा है आंकड़े जो हैं वो एकत्र कर सकते हैं, इकट्ठे कर सकते हैं, है ना। जीआईएस के माध्यम से ही हम अलग अलग आंकड़े तो एकत्र कर ही सकते हैं, साथ ही साथ जो अलग अलग उद्देश्य की पूर्ति के लिए हम अलग अलग टाइप के मानचित्रों का निर्माण भी इसके माध्यम से कर सकते हैं। मानचित्र भी इसमें तैयार किए जा सकते हैं बहुत ही क्लियरिटी के साथ, मतलब बहुत ही स्पष्ट और स्वच्छ जो मानचित्र निर्माण है वो इसके माध्यम से किया जा सकता है। तो हमने देखा कि ये आ, हमारी आ, संचार व्यवस्था है जो वर्तमान आ, मतलब प्रारंभ से हमने आज तक क्या क्या हमने विकास किए, इसके क्या क्या उपयोग हैं, उद्देश्य क्या क्या हैं। अब मैं अगर ये कहूँ तो कुछ अधिक नहीं होगा कि ये जो संचार व्यवस्था है या ये जो परिवहन व्यवस्था का हमने अध्ययन किया, वो एक पूरे विश्व को सिकुड़ते हुए विश्व के रूप में लेता है मतलब श्रिंकिंग वर्ल्ड हम कह सकते हैं, जो इतना विस्तार है, फैला हुआ है लाखों किलो <laughs> वर्ग किलोमीटर तक उसको उसने एकदम सिमा सिमटा कर रख दिया है हमारी परिवहन और संचार व्यवस्था ने। यदि हम प्राचीन समय में जाएँ, है ना तो हम देखते हैं कि प्राचीन समय में जिस स्थान पर मनुष्य का जन्म हुआ है या जिस जगह पर वह रह रहा है, वहाँ से उसके लिए जो आ, उसको लगता था कि यही उसका पूरा संसार है और बाकी जो दुनिया के अन्य जो जगह थे, विश्व के अन्य जो स्थान थे, वो उसके लिए अनदेखे और अनजाने थे और एक रहस्यमयी जो स्थान के रूप में उसे लगते थे। उसे लगता था कि पता नहीं जो भी है वो यही है और बाहर की दुनिया में क्या है क्या नहीं है, क्योंकि तब परिवहन के साधन, संचार के साधन विकसित नहीं हुए थे तो उसका आवागमन ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं हो पाता था, तो बाहरी दुनिया का ज्ञान उसे था ही नहीं। फिर जैसे जैसे परिवहन के साधन विकसित हुए, उसका एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना हुआ, उसने दूसरे स्थान की जो प्रवृत्ति है उसकी वहाँ पर जो भी प्राकृतिक सौंदर्य है, जो संसाधन वहाँ पर मौजूद हैं, जो मनुष्य वहाँ पर निवास करता है, इन सभी चीज़ों के बारे में वो धीरे धीरे परिचित होता गया, क्योंकि परिवहन के साधन विकसित हो गए और उसका कनेक्शन जो है, कनेक्टिविटी जो है बढ़ गई। अब उसके बाद फिर संचार के साधन भी धीरे धीरे विकसित हुए, तो एक दूसरे से बातचीत के माध्यम से वो एक स्थान से दूसरे स्थान की जो जानकारी है वो सभी जगह पर, विश्व के प्रत्येक स्थान पर पहुँचने लगी। और जैसे जैसे वो अपने विवेक के प्रयोग के द्वारा इन परिवहन और संचार के साधनों को विकसित करता गया, औद्योगिकरण बढ़ा, नगरीकरण बढ़ा, मतलब विकास के हर पड़ाव को, हर स्टेप को वो पार करता चला गया। और वर्तमान में हम देखेंगे तो पूरा जो इतना हमारा विशाल विश्व है उसको एक बहुत छोटा रूप प्रदान कर दिया है मनुष्य के द्वारा विकसित किए गए इस परिवहन और संचार के साधनों ने। तो कैसे उसे एक छोटा रूप प्रदान किया है, हम कुछ इस पॉइंट से इस बात को समझ सकते हैं। पहला है, देख रहे हैं हम कि थल मार्गों का इसने विकास किया और थल मार्गों के विकास के द्वारा दूरियों को मिटा दिया है। अभी जैसे हम बात करेंगे, हमने परिवहन के साधन में भी देखा था कि अगर आप आज रायपुर में खड़े हैं और आपको कहीं जाना है, दिल्ली दिल्ली या हांगकांग जाना है, तो मानो ये सपनों सा लगता था। फिर जैसे जैसे जो बैलगाड़ी का विकास हुआ तो उसमें कई महीने और आ, साल, कई महीने लग जाते थे। उसके बाद फिर धीरे से सड़क मार्ग का और विकास हुआ, गाड़ियाँ बढ़ी, फिर रेल मार्ग का विकास हुआ। तो हम ये देखते हैं कि दूरियाँ धीरे धीरे जो है मिटती गई एक स्थान से दूसरे स्थान की। प्रारंभ समय से लेकर वर्तमान समय तक की यदि हम बात करें तो तो जो हमको पहले लगता था कि अरे भाई दिल्ली तो बहुत दूर है है ना, वो चीज़ें जो है वो थल मार्ग के विकास के बाद जो है ये दूरियाँ जो है मिट गई। फिर हम देखते हैं जल मार्ग का विकास किया गया और इसके जल मार्गों के विकास के द्वारा जो अंतर महाद्वीपीय दूरियाँ थी उनको मिटाया गया। तो पहले हम ये सुनते थे कि जो झील है, महासागर हैं, समुद्र हैं, नदियाँ हैं, ये एक स्थान को दूसरे स्थान से अलग करती हैं, अलग करने का कार्य करती हैं। लेकिन अगर हम वर्तमान समय में देखें तो हम ये देखेंगे कि यही जो महासागर या सागर या जो झील हैं, ये आपके परिवहन के प्रमुख साधन बन गए हैं, सस्ते और सरल साधन जो एक स्थान को दूसरे स्थान से जोड़ते हैं। तो ये सब कैसे संभव हो पाया है? व्यक्ति के विवेक के उपयोग से, है ना, मनुष्य के विवेक का उपयोग किया उसने, अलग-अलग जो वैज्ञानिकी है, तकनीक है, उनका विकास किया। और वर्तमान समय में हम देख रहे हैं कि जल मार्ग जो है वो दूरियाँ तो मिटा ही रहा है और सबसे लोकप्रिय, सस्ता और सरल परिवहन का साधन बन गया है। फिर हम देखते हैं वायु मार्ग का विकास किया गया और वायु मार्गों द्वारा विश्व को बहुत सूक्ष्म रूप जो है वो प्रदान किया गया। तो अगर हम बात करें कि सड़क मार्ग, सड़क मार्ग के बाद हमने देखा रेल मार्ग और रेल मार्ग के बाद जल मार्ग का विकास हुआ और अब तो जैसे ही वायु मार्ग का विकास हो गया तो वायु मार्ग के विकास के बाद तो अब हमें ऐसा लगता है कि जो डिस्टेंस या दूरी नाम का जो शब्द है वो रहा ही नहीं है ना, कि हम कुछ घंटे में ही पूरे विश्व की परिक्रमा कर सकते हैं। तो वायु मार्ग ने तो पूरे हमारे विश्व को और एक छोटा रूप प्रदान कर दिया है। मतलब मैंने भी जैसा कहा कि दूरी शब्द, दूरी नाम का शब्द ही नहीं रह गया है, क्योंकि हम कुछ घंटे में आप कल्पना कर सकते हैं, कुछ घंटे में ही हम पूरे विश्व की जो परिक्रमा है वो कर सकते हैं। और इसके द्वारा जो हमारा परिवहन है, जैसे हमको बहुत जल्दी यात्रा करनी है या अपना कोई बहुत कीमती चीज़ जो है वो परिवहन करना है तो इसके द्वारा हम उस चीज़ को बिना खराब हुए सुरक्षित तरीके से जिस स्थान पर हमें पहुंचाना है इसे उस गंतव्य तक वायु मार्ग के द्वारा पहुँचा सकते हैं। इन सब के अलावा हम फिर नेक्स्ट देखते हैं, जो वर्तमान में संचार साधनों का विकास हुआ है तो विकसित संचार साधनों के द्वारा पूरे विश्व को एक पारिवारिक रूप जो है वो प्रदान किया गया है। वो पारिवारिक रूप कैसे? अभी हमने थोड़ी देर पहले बात भी की थी कि जैसे हम घर में पूरे परिवार के सदस्य एक जगह आमने सामने एक ही स्थान पर बैठे हुए हैं और आपस में बात करते हैं, ठीक उसी प्रकार अभी जो वर्तमान संचार का साधन विकसित कर लिया गया है तो हम इंटरनेट, वीडियो फ़ोन ये सब के माध्यम से हम कहीं बहुत दूर, हज़ारों किलोमीटर दूर बैठा भी जो व्यक्ति है उससे हम ठीक उसी प्रकार बात करते हैं जैसे हम परिवार के अन्य सदस्यों से आमने सामने बैठकर बात करते हैं। बात भी कर सकते हैं और उन्हें देख भी सकते हैं। तो क्या है ये संचार के साधन ने तो पूरे विश्व को एक पारिवारिक रूप प्रदान कर दिया है। तो चाहे दूरियाँ मिटी हो या फिर हमारी जो कनेक्टिविटी है या हमारे संदेश भेजने या हमें प्रत्यक्षतः किसी व्यक्ति को, अन्य व्यक्ति को देखने की यदि बात करें हम तो हर क्षेत्र में हम देखें परिवहन और संचार के साधन ने अभी मैं फिर से कहूँगी कि श्रिंकिंग वर्ल्ड का रूप दे दिया है या सिकुड़ते हुए विश्व का रूप इसे जो है वो प्रदान किया गया है, जो आ, हम अक्सर बात करते हैं वसुधैव कुटुंबकम की जो हम बात करते हैं, वो इन सभी बातों से जो है वो सिद्ध हो जाती है कि पूरा विश्व जो है वो एक है और हम सब एक ही साथ एक दूसरे से संबंधित हैं। चाहे हम किसी भी समय और मतलब वर्ग का जो अंतराल है और हम क्या बोलें कि दूरी का जो अंतराल है वो सबको मिटाकर पूरे विश्व को एक सूत्र में बाँध दिया है परिवहन और संचार के साधन ने।